दोस्तों अगर आप आपका फ़ोन में गूगल पिक्सल का एक एक्सक्लूसिव फीचर AR stickers को यूज़ करना चाहते हैं तो ये वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड में बताऊंगा आप कैसे कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन में गूगल पिक्सल 2 का AR stickers को यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी मज़ेदार एंड इंटरेस्टिंग है। और दोस्तों ये गूगल पिक्सल 2 का ओरिजिनल फीचर है और आपने इस वीडियो के लिए पिछले कुछ दिनों से कमेंट में भी बताया था, तो आप आगे वीडियो को देखते रहिए। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कौशिक, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, गूगल पिक्सल 2 का ये AR stickers कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन में काम करेगा और वो भी रूट के बिना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ आप वीडियो को एक लाइक एंड शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरा चैनल में नया है तो प्लीज़ आप मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह का और भी एडवांस कंटेंट देखने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, गूगल पिक्सल 2 का AR stickers only for Android Oreo 8.1 based ROM में ही काम करेगा। आप कोई भी एंड्रॉयड ओरियो बेस्ड रोम को यूज़ कर सकते हैं और अगर आपका फ़ोन में ऑफिशियली एंड्रॉयड ओरियो मिला है तो बहुत ही अच्छा बात है। पर दोस्तों जैसे कि मैं इस वीडियो में Demonstration के लिए मेरा Redmi Note 4 को यूज़ करूंगा। तो दोस्तों आप जानते हैं अभी तक Redmi Note 4 officially Android Nougat में ही है, लेकिन दोस्तों आप चाहे तो Android Oreo 8.1 based custom ROM को यूज़ कर सकते हैं। आप दोस्तों कस्टम रोम को इंस्टॉल करने के लिए प्री रिक्वायरमेंट्स होता है, आपका फ़ोन में बूट लोडर अनलॉक्ड होना चाहिए और साथ ही साथ एक कस्टम रिकवरी भी इंस्टॉल होना चाहिए। तो दोस्तों Xiaomi का फ़ोन में कैसे बूट लोडर को अनलॉक करना है एंड कैसे कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल करना है एंड कैसे कस्टम रोम को इंस्टॉल करेंगे, तो दोस्तों ये तीनों टॉपिक के ऊपर ही मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आपको ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में Xiaomi phone के लिए सारे के सारे हेल्पफुल वीडियोस का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। ओके, और अभी दोस्तों आदर्श फोन के लिए अगर आपको ऑफिशियली एंड्रॉइड ओरियो मिला है तो आपके लिए प्री रिक्वायरमेंट्स होगा आपको कोई भी एक कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल कर लेना है बूट लोडर को अनलॉक करके। ओके, और दोस्तों अगर आपको ऑफिशियली एंड्रॉइड ओरियो नहीं मिला है तो आप आपका फोन के लिए अगर कोई Android Oreo 8.1 based custom ROM developed हुआ है तो उसको फ्लैश करके आप गूगल पिक्सल 2 का AR stickers को यूज कर सकते हैं। आप गूगल एंड यूट्यूब में आपका फोन के बारे में ओरियो बेस्ड कस्टम रोम के लिए, बूटलोडर अनलॉक के लिए, कस्टम रिकवरी के लिए सर्च कर सकते हैं। आपको आपका फोन के लिए lots of helpful articles and videos मिल जाएगा। ओके, तो दोस्तों ये तो हो गया फर्स्ट स्टेप। अब दोस्तों सेकंड स्टेप में जाने के पहले आपको बता दूं, डेवलपर यानी जिन्होंने ये गूगल पिक्सल 2 का AR stickers को पोर्ट किया है उन्होंने मेंशन किया है कस्टम रिकवरी के साथ साथ फोन को मैजिक सिस्टमलेस रूट से भी रूटेड होना चाहिए। बट दोस्तों मैं यहाँ पे मेरा Redmi Note 4 में 3 से 4 डिफरेंट ओरियो बेस्ड रोम में टेस्ट किया हूँ और without any types of root AR stickers properly काम कर रहा है, सो it's very good.
ओके, तो दोस्तों step number 2, required files and apps. अब दोस्तों यहाँ पे आपको AR stickers को इंस्टॉल करने के लिए आपको टोटल एक फाइल्स और 4 ऐप्स चाहिए, जो कि है AR core app version 1 and version 1.1, number 2 VR apps ornaments, number 3 Google camera app and last one API to CAD AR and OTA mod file, जो कि actually camera to API and CAD को एनेबल करने के लिए चाहिए। ओके, तो दोस्तों ये सारे के सारे ऐप्स एंड फाइल्स का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से ये सब फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों मेन प्रोसेस यानी स्टेप नंबर 3। तो दोस्तों सबसे पहले आपका फोन को कस्टम रिकवरी मोड में ऑन करना है। तो उसके लिए power button and volume up button दोनों को ही एक साथ लॉन्ग प्रेस कीजिए तो आपका फोन रिकवरी मोड में ऑन हो जाएगा। मैं यहाँ पे TWRP recovery को यूज कर रहा हूँ, आप दूसरा कोई कस्टम रिकवरी को भी यूज कर सकते हैं। अभी यहाँ पे आप इंस्टॉल ऑप्शन में क्लिक कीजिए, then API to AR CAD mod file को लोकेट कीजिए और उसको सिलेक्ट करके आप यहाँ से स्वाइप टू फ्लैश ऑप्शन पे स्वाइप कर दीजिए। और इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल होने के बाद आपको क्लिक करना है रिबूट सिस्टम ऑप्शन में and then do not install option पे क्लिक कीजिए, तो आपका फोन एक बार नॉर्मली रिबूट हो जाएगा। अभी दोस्तों लास्ट स्टेप यानी स्टेप नंबर 4। अभी दोस्तों आपको सारे के सारे ऐप्स को इंस्टॉल कर लेना है, जो कि हम लोग पहले से डाउनलोड करके रखा है। तो आप अभी एक एक करके सारे के सारे ऐप्स को इंस्टॉल कर लीजिए, जैसे कि आप देख रहा है। और दोस्तों ये सारे के सारे ऐप्स का इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के साथ साथ आपका सारे के सारे स्टेप्स कंप्लीटेड हो चुका है। नाउ दोस्तों अभी आप गूगल कैमरा ऐप को ओपन कर लीजिए और उसके बाद अगर आप यहाँ पे लेफ्ट टू राइट साइड में स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा AR stickers का option. So guys it's mean you already got the Google AR sticker feature. तो दोस्तों यहाँ पे आप AR sticker option में क्लिक कीजिए और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे अलग अलग AR stickers मिल जाएगा, जिसको आप इस तरह से ड्रैग करके आप स्क्रीन पे ला सकते हैं, पिंच आउट करके आप जूम कर सकते हैं एंड ड्रैग करके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों आप चाहे तो AR stickers के साथ वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और फोटो कैप्चर भी कर पाएंगे। सो गाइज now enjoy और वीडियो का प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिए और आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। So once again this is Kaushik here and see you in the next one. Thank you guys, thanks a lot for watching, bye.